AIMIM के प्रवक्ता से है कि आपने कहा सर कि जि, जिसको भी अपने बच्चे को मौलवी बनाना है वो मदरसे में पढ़ेगा। फिर आपने कहा कि दुनिया के मतलब भारत के चार परसेंट गरीब गरीबों के चार परसेंट बच्चे मदरसे में पढ़ते हैं। तो आपका क्या कहना है कि सिर्फ गरीबों के बच्चे मौलाना बने?
नहीं मेरा ये कहना है कि मदरसों में जो इस वक्त एजुकेशन ले रहे हैं वो चार परसेंट आबादी के हैं। उसमें भी मेजोरिटी उन गरीब बच्चों की है जिनके पास पैसे नहीं है सरकार उनको पढ़ा नहीं पा रही तो वो वहाँ जाकर के कम्युनिटी चंदा करती है और उनको पढ़ाती है।
ठीक है।
और ये सरकार उसके पीछे पड़ गई है कि तुम चंदा करके पढ़ा क्यों रहे हो? हमने जो वादा किया था हम तो कर नहीं
अगला सवाल।
सर मेरा सवाल सबसे है।
पा रहे पूरा वो।
मेरा सवाल ये है कि हम देखते हैं कि जो मस्जिद सॉरी ये जो हमारा मदरसे जो होते हैं इनमें एक तरह से धार्मिक पढ़ाई जाती है। जैसे जिसमें कुरान पढ़ाते हैं हदीस पढ़ाते हैं ठीक है?
एक तरह से नहीं धार्मिक ही पढ़ाया जाता है। जी हाँ
तो ये एक तरह से मजहबी हुआ।
मजहबी है।
तो क्या हम जैसे जो आम जनता जो टैक्स भरती है क्योंकि हम ये जानते हैं कि जो सरकारें हैं वो कहीं ना कहीं मदरसों को फंड करती है। तो क्या मदरसों को फंड करना भारत के संविधान के साथ हम लोगों के साथ जो टैक्स पेयर है उनके साथ धोखा नहीं है? क्या हम लोगों का पैसा अगर हम अगर हम सिर्फ़ मस्जिदों मदरसों को ही दे रहे हैं उसकी जगह हम बाकी स्कूलों में लगा दें अगर हम मदरसों को ही गवर्नमेंट स्कूल में लगा।
ठीक है आपका पॉइंट समझ में आ गया।
देखिए देखिए एक तो टैक्स मुसलमान भी देता है।
एक एक करके एक एक।
मुसलमान डायरेक्ट टैक्स भी देता है इनडायरेक्ट टैक्स भी देता है। दूसरी बात बहुत कम मदरसों को सरकारी वित्तीय सहायता मिलती है। सारे मदरसे मुसलमान अपनी आमदनी के जो ज़कात होती है ढाई परसेंट उससे चलाते हैं।
पाँच सौ अट्ठावन मौलवी।
और ये मेरा संवैधानिक अधिकार है कि सरकार को कोई हक नहीं है उसमें दखल देने का। ये आर्टिकल 29 30 हमें ये देता है कि हम अपनी धार्मिक शिक्षा का संस्थान खुद चलाएँ खुद उसे मैनेज करें और उससे सरकार उसमें दखल नहीं देगी।
ठीक। जवाब बैठ जाइए बैठ जाइए।
ये बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का संविधान कहता है।
सरकार को।